हेलो दोस्तों, हमारे चैनल Vs Online Tips में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। ssc gd constable की ओर से करीब यहाँ पर चौबीस हज़ार तीन सौ उनहत्तर पदों के लिए दसवीं पास वाले कैंडिडेट के लिए यहाँ पर भर्ती निकाली गई है। सो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप ssc gd constable में ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरेंगे, ऑनलाइन फॉर्म भरते समय आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, कितना फीस लगेगा, स्टेप टू स्टेप पूरी जानकारी इस वीडियो में होने वाली है। दोस्तों, अगर आप भी ssc gd constable में ऑनलाइन फॉर्म भरना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ssc gd constable में ऑनलाइन फॉर्म फिल करने के लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल के ब्राउजर को ओपन करेंगे। सर्च टैब पर आकर आपको ssc लिख के सर्च कर देना है। जैसे आप ssc लिख के सर्च करेंगे, यहाँ पर ssc की ऑफिशियल वेबसाइट दी जाएगी, आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन का ऑफिशियल वेबसाइट आपके सामने ओपन हो जाता है। जैसे आप इस पेज में आएंगे, आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। नीचे आएंगे दोस्तों, लेटेस्ट न्यूज पर आप देख सकते हैं 27 अक्टूबर को एक नोटिफिकेशन फ्लैश हो रही है। दोस्तों, इस नोटिफिकेशन पर आप देख सकते हैं जो कांस्टेबल, जीडी, आर्म पुलिस फोर्स, साथ यहाँ पर एसएसएफ, इन सभी पोस्ट के लिए यहाँ पर वैकेंसी जारी की गई है। सो दोस्तों, इसके लिए आप ऑनलाइन फॉर्म फिल कर सकते हैं। दोस्तों, जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, यह नोटिफिकेशन डाउनलोड होकर हमारे सामने इस प्रकार से ओपन हो जाता है। यहाँ पर इन सभी पोस्ट के बारे में पूरी डिटेल्स इन्फॉर्मेशन दी गई है। दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं ssc gd constable में ऑनलाइन फॉर्म भरने का जो स्टार्टिंग डेट है वह 27 अक्टूबर से शुरू हो गया है। लास्ट डेट की बात करें तो आप 30 नवंबर तक ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो है ऑनलाइन फीस पेमेंट करने का यहाँ पर अलग अलग डेट दिया गया है। इसके साथ ही आपका जो एग्जाम है वह 2023 जनवरी में होने वाला है। दोस्तों, आपका एग्जाम सीबीटी यानी कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होने वाला है। सो दोस्तों, आपको यह जो है अच्छे से पूरा डेट देख लेना होगा। इसके बाद जैसे इस पेज में नीचे आते हैं, यहाँ पर वैकेंसी के बारे में पूरी डिटेल दी गई है। आप यहाँ पर देख सकते हैं फोर्स का यहाँ पर अलग अलग सभी जो है कैटेगरी वाइज पूरा डिटेल से बताया गया है। बीएसएफ, सीआईएसएफ, सीआर जो है पीएफ, साथ ही दोस्तों एआर, एसएसएफ जैसे पोस्ट के यहाँ पर जो है वैकेंसीज निकाली गई है। यहाँ पर अलग अलग कैटेगरी वाइज यहाँ पर अलग अलग वैकेंसी दी गई है। सो दोस्तों, इसमें मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर टोटल वैकेंसी की बात करें तो करीब चौबीस हजार तीन सौ उनहत्तर पदों के लिए यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई है। अब बात कर लेते हैं कि हमें ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरना है। ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए हमें जो है ssc की ऑफिशियल वेबसाइट में चले आना है और यहाँ पर देख सकते हैं सबसे पहले लॉगिन करने का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। दोस्तों, अगर आपने पहले भी ssc में किसी जो है भर्ती के लिए आवेदन किया होगा तो यहाँ से आपको लॉगिन करना पड़ेगा। लॉगिन करने के लिए आपको यहाँ पर यूजर आईडी और पासवर्ड की जरूरत पड़ने वाली है। अगर आप अपना जो पासवर्ड भूल गए होंगे तो नीचे आपको जो फॉरगेट पासवर्ड का भी ऑप्शन दिया जाता है। साथ ही दोस्तों, यहाँ से आप अपना यूजर आईडी भी फॉरगेट कर सकते हैं। इसके साथ ही जो आप पहले मेल दिए होंगे उस मेल पर आपका यूजर आईडी मिल जाएगा, वहाँ से भी आप यूजर आईडी जो है प्राप्त कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं कि ssc में आपको जो है नया रजिस्ट्रेशन फॉर्म कैसे भरना होगा। तो इसके लिए यहाँ पर सिंपली नीचे में आपको रजिस्टर नाउ का बटन दिख रहा होगा, यहाँ पर आपको सिंपली क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे ssc में रजिस्ट्रेशन कराने का पेज है वह ओपन हो जाता है।
दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं इन थ्री स्टेप्स को फॉलो करके आपको अपना रजिस्ट्रेशन कराना होगा। सबसे पहले यहाँ पर आपको जो बेसिक डिटेल्स फिल करनी पड़ेगी। पहले नंबर पर पूछा जा रहा है कि क्या आपके पास आधार कार्ड है, तो अगर आपके पास आधार कार्ड होगा तो आपको यस पर क्लिक करना है। जैसे आप यस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको जो आधार नंबर डालने का ऑप्शन ओपन हो जाता है। सो दोस्तों, आपको यहाँ पर अपना आधार नंबर डाल देना होगा। इसके साथ ही दोस्तों, अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो यहाँ पर नो पर क्लिक करना है। साथ ही यहाँ पर अदर आपको जो है आईडी सिलेक्ट करने के ऑप्शंस आ जाते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं पैन कार्ड, वोटर आईडी, ये सभी ऑप्शंस यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। सो दोस्तों, आपके पास अगर आधार कार्ड होगा तो आपको यहाँ पर यस पर क्लिक करना है और आधार कार्ड यहाँ पर डाल देना है। साथ ही वेरीफाई आधार नंबर लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर आप अपने आधार कार्ड के नंबर को यहाँ पर दोबारा से एंटर कर देंगे और वेरीफाई कर लेना है। इसके बाद दोस्तों नीचे आपको अपना पूरा नाम यहाँ पर लिख देना होगा। यहाँ पर नाम आपके जो मैट्रिकुलेशन के सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग होना चाहिए। उसके बाद वेरीफाई नेम लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर आपको अपने नाम को दोबारा लिख के वेरीफाई कर लेना होगा। अगर दोस्तों आप अपना नेम यहाँ पर चेंज कराना चाहते हैं तो यहाँ पर यस पर क्लिक कर देंगे, या जो बॉक्स है वो ओपन हो जाएगा और यहाँ से आप अपना नेम चेंज करा सकते हैं। अगर आप अपना नेम चेंज नहीं कराना चाहते हो आपको नो पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों नीचे आपको अपना फादर्स नेम देना होगा या आप मैट्रिकुलेशन के सर्टिफिकेट के ही अकॉर्डिंग आपको फादर्स नेम डालना होगा। साथ ही यहाँ पर आपको अपना फादर्स नेम को वेरीफाई करा लेना है, यानी दोबारा से आपको फादर्स नेम यहाँ पर डाल देना होगा। इसके बाद दोस्तों नीचे मदर्स नेम लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर आप अपने जो है मदर्स नेम लिख देंगे। साथ ही यहाँ पर आपको मदर्स नेम को वेरीफाई यानी दोबारा लिख देना है। उसके बाद नीचे डेट ऑफ बर्थ आपको डालनी पड़ेगी। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने कैलेंडर ओपन हो जाता है। सो सबसे पहले ईयर, मंथ और जो है डेट को सिलेक्ट कर लेंगे। इस प्रकार से आपका जो है डेट ऑफ बर्थ आ जाएगा। उसके बाद दोबारा आपको यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ को डाल देना होगा। इस प्रकार से आपका जो डेट ऑफ बर्थ वेरीफाई हो जाता है। इसके साथ ही दोस्तों सिक्स नंबर पे आपको जो है मैट्रिकुलेशन का पूरा डिटेल डालना पड़ेगा, यानी टेंथ का पूरा डिटेल डालना है। सबसे पहले एजुकेशन बोर्ड पर यहाँ पर क्लिक करेंगे तो जितने भी यहाँ पर जो है बोर्ड हैं यहाँ पर आ जाते हैं। सो दोस्तों आप जिस बोर्ड से टेंथ पास हुए हैं उस बोर्ड को यहाँ पर सिलेक्ट कर देना है। अगर दोस्तों आप छत्तीसगढ़ बोर्ड से किए होंगे तो इस प्रकार से देख सकते हैं Chhattisgarh board of secondary education लिखा हुआ आ रहा है। अगर दोस्तों आप अदर बोर्ड से किए होंगे तो उस बोर्ड को आपको सिलेक्ट कर देना होगा। इसके बाद आपको दोबारा बोर्ड सिलेक्ट करके वेरीफाई कर लेना है। इसके बाद दोस्तों नीचे रोल नंबर लिखा हुआ आ रहा है। टेंथ के सर्टिफिकेट में जो रोल नंबर होगा उसको आपको यहाँ पर डाल देना है। रोल नंबर डालने के बाद नीचे आपको जो है रोल नंबर को वेरीफाई कर लेना है, यानी दोबारा यहाँ पर रोल नंबर डाल देंगे। इसके बाद दोस्तों ईयर ऑफ पासिंग लिखा हुआ आ रहा है। इसका मतलब आप जो है टेंथ कौन से ईयर में पास आउट हुए हैं उस ईयर को यहाँ पर सिलेक्ट किए बटन पर सिलेक्ट करके ईयर सिलेक्ट कर देंगे और नीचे आपको जो है दोबारा से ईयर सिलेक्ट कर देना होगा। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना जेंडर सिलेक्ट करना है, मेल फीमेल या ट्रांसजेंडर जो भी हो। उसके बाद यहाँ पर दोबारा फिर से आपको जो है अपना जो है जेंडर सिलेक्ट कर लेना होगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना एजुकेशन क्वालिफिकेशन सिलेक्ट करना पड़ेगा। यहाँ पर देख सकते हैं टेंथ है, ट्वेल्थ है, डिप्लोमा, ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, जो भी आपका हाईएस्ट क्वालिफिकेशन है यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर देना होगा। उसके बाद दोस्तों नीचे मोबाइल नंबर लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना होगा। साथ ही यहाँ पर मोबाइल नंबर को वेरीफाई करा लेना है। उसी प्रकार से यहाँ पर आप अपना खुद का ईमेल आईडी डालेंगे, साथ ही उस ईमेल आईडी को आपको यहाँ पर वेरीफाई करा लेना है। दोस्तों यहाँ पर मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी आपको खुद का देना होगा क्योंकि उसमें ओटीपी आएगा, उसको आपको वेरीफाई करा लेना है। और यह जो मोबाइल नंबर और जो ईमेल आईडी है उसको भविष्य में भी काम आने वाला है, इसीलिए यहाँ पर आप अपना परमानेंट मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी डालें। दोस्तों ये सारे डिटेल आपको डबल इसलिए मांग रहे हैं क्योंकि यहाँ पर जो एक ही बार रजिस्ट्रेशन होता है और इसमें कोई भी गलती ना हो, इसीलिए आपको जो है दोबारा वेरीफाई कराने के लिए मांग रहा है। तो सारा डिटेल आपको फिर से एक बार अच्छे से चेक कर लेना होगा। इसके बाद दोस्तों नीचे स्टेट लिखा हुआ आ रहा है, जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे यहाँ से आप अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेंगे। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद एक बार पूरा डिटेल आपको दोबारा चेक कर लेना होगा और सेव के बटन पर क्लिक करना है। जैसे सेव के बटन पर क्लिक करेंगे आपको मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी इस प्रकार से शो हो जाएगा। सो दोस्तों यहाँ से आप अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दोबारा चेक कर सकते हैं। दोबारा चेक करने के बाद आपको कंफर्म के बटन पर क्लिक कर देना होगा। इस प्रकार से यहाँ पर जो है एक नोटिस आ जाती है, इसको आपको क्लोज करना है। यहाँ पर दोस्तों इस नोटिस में बताई जा रही है कि चौदह दिनों के अंदर अगर आप अपने फॉर्म को पूरा फिल नहीं करते हैं तो यह ऑटोमेटिक जो है यहाँ से डिलीट हो जाएगा, इसीलिए चौदह दिनों के अंदर आपको जो है रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। क्लोज करने के बाद दोस्तों इस प्रकार से देख सकते हैं यहाँ पर आपका अपना जो है रजिस्ट्रेशन नंबर आ गया है। साथ ही इस रजिस्ट्रेशन नंबर को आपको कॉपी कर लेना होगा और कहीं पर लिख लेना है और यहाँ पर ओके के बटन पर क्लिक करना होगा। जैसे दोस्तों आप ओके के बटन पर क्लिक करेंगे हमारे सामने इस प्रकार से लॉगिन करने का पेज ओपन हो जाता है। इसके लिए दोस्तों हम अपने ईमेल आईडी या मोबाइल नंबर पर जाएंगे, वहां से हमें अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड मिल गया होगा। जैसे आप अपना जो रजिस्टर्ड ईमेल आईडी यहाँ से ओपन करेंगे इस प्रकार से देख सकते हैं आपका ssc का रजिस्ट्रेशन नंबर शो हो रहा है। साथ ही यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड भी देखने को मिल जाएगा। सो दोस्तों रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड आपको यहाँ से मिल गया है, तो आपको उस पेज में जाकर आपको जो रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड डाल देना है। डालने के बाद दोस्तों नीचे कैप्चर कोड दिख जाएगी, इसको आपको यहाँ पर फिल करके लॉगिन के बटन पर क्लिक कर देना होगा। जैसे आप लॉगिन के बटन पर क्लिक करेंगे हमारे सामने इस प्रकार से एक नया पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पर हमें दोबारा पासवर्ड बनाने के लिए कहा जा रहा है। दोस्तों ओल्ड पासवर्ड में आपको जो ईमेल आईडी पे पासवर्ड आया होगा या मोबाइल नंबर पे पासवर्ड आया होगा उसको यहाँ पर डालना है। साथ ही न्यू पासवर्ड में आपको नया पासवर्ड बनाना पड़ेगा। जैसे यहाँ पर क्लिक करते हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं इन कंडीशन को फॉलो करते हुए आपको पासवर्ड बनानी पड़ेगी। दोस्तों पासवर्ड बनाने के लिए कम से कम एक आपको कैपिटल लेटर का यूज करना है, साथ ही एक जो है नंबर का यूज करना होगा, एक स्पेशल कैरेक्टर की यूज करना होगा और दोस्तों पासवर्ड की जो कैरेक्टर होगी वह आठ कैरेक्टर से अधिक होना चाहिए। इस कंडीशन को फॉलो करते हुए आपको अपना पासवर्ड क्रिएट कर लेना होगा। दोस्तों आपको पासवर्ड ऐसे ही बनाना है जो आपको जो है हमेशा याद रहे। दोस्तों पासवर्ड बना लेने के बाद नीचे उस पासवर्ड को आपको कंफर्म कर लेना होगा। पासवर्ड कंफर्म करने के बाद नीचे आपको सबमिट का बटन दिख रहा होगा, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे आपका पासवर्ड नया जो है क्रिएट हो गया है।
आप यहाँ पर देख सकते हैं दोबारा लॉगिन करने के लिए यहाँ पर कहा जा रहा है। दोस्तों यहाँ पर दोबारा लॉगिन करने के लिए आपको जो अपना यूजर नेम डालना होगा, साथ ही जो आपने नया जो पासवर्ड क्रिएट किया होगा उस पासवर्ड को डालना है और नीचे कैप्चर कोड डाल के आपको लॉगिन के बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप लॉगिन के बटन पर क्लिक करेंगे आपका इस प्रकार से रजिस्ट्रेशन नंबर दिख जाएगा। साथ ही दोस्तों यहाँ पर हमें कुछ और जो है इन्फॉर्मेशन फिल करनी पड़ेगी। यहाँ सबसे पहले हमें बेसिक डिटेल्स पूछा जा रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों सारा डिटेल पहले से ही आपके सामने इस प्रकार से आ जाएगा। यहाँ पर आपको जो है दोबारा सारा डिटेल्स चेक कर लेना होगा और नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है। जैसे नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको जो दोबारा से कैटेगरी डालनी पड़ेगी। सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हैं general, E W S, O B C, S C, S T जो भी आपका कैटेगरी है यहाँ से आपको अपना कैटेगरी सिलेक्ट कर लेना है। दोबारा से उस कैटेगरी को आपको यहाँ पर कंफर्म करा लेना होगा। कैटेगरी सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर नेशनैलिटी पूछा जा रहा है। सो दोस्तों आप जिस जो है नेशनैलिटी से यानी इंडियन है तो यहाँ पर सिटीजन आप इंडियन सिलेक्ट कर देंगे। आगे दोस्तों यहाँ पर आपको आइडेंटिफिकेशन मार्क्स देना है, जैसे आपके शरीर पर कोई ऐसा निशान चाहे कट का निशान या तिल का निशान, उसको यहाँ पर आपको जो है लिख देना होगा। इस प्रकार से दोस्तों mole in face, mole in lips, ऐसे आपको जो भी आपका जो पहचान का निशान होगा उसको आपको यहाँ पर दे देना होगा। देने के बाद यहाँ पर पूछा जा रहा है कि क्या आप जो है पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट होंगे यानी डिजेबल कैंडिडेट हैं, तो यहाँ पर आपको यस पर क्लिक करना है। अगर दोस्तों आप डिजेबल कैंडिडेट नहीं होंगे तो यहाँ पर आपको नो पर क्लिक करना होगा। इसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको अपना परमानेंट एड्रेस डालना पड़ेगा। सबसे पहले यहाँ पर आप अपना जो है विलेज और जो भी आपका परमानेंट एड्रेस है उसको यहाँ पर फिल कर देना है। एड्रेस फिल करने के बाद यहाँ से आप अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेंगे। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ से आपको अपना जो है डिस्ट्रिक्ट का ऑप्शन आ जाएगा, यहाँ से आप अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर देंगे। इसके बाद पिन कोड लिखा हुआ आ रहा है तो यहाँ आप अपने एरिया का कोड यानी पिन कोड डाल देना है। पिन कोड डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर पूछा जा रहा है क्या आपका जो परमानेंट एड्रेस और जो प्रेजेंट एड्रेस दोनों सेम होगा, तो आपको यहाँ पर यस क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर जैसे दोस्तों आप यस पर क्लिक करेंगे सारा जो डिटेल है ऑटोमेटिक यहाँ से फिल हुआ आ जाएगा। अगर दोस्तों आपका प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस दोनों अलग है तो यहाँ से आप अपना जो है परमानेंट एड्रेस डाल सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आपको फिर से पूरा डिटेल चेक कर लेना होगा और यहाँ पर आपको सेव के बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप वहाँ पर क्लिक करेंगे हमारे सामने इस प्रकार से डिक्लेरेशन आ जाते हैं। इस डिक्लेरेशन को आपको अच्छे से पढ़ लेना होगा। पढ़ने के बाद I agree भी लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर आपको जो चेक मार्क करने होंगे और फाइनल सबमिट पर आपको क्लिक करना होगा। इस प्रकार से दोस्तों आपके सामने जो मोबाइल नंबर है या आपने जो ईमेल आईडी दिया हुआ है उस पर एक ओटीपी आ जाएगा। दोस्तों ओटीपी आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दोनों पर आ जाएगी। चाहे आप मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी किसी भी ओटीपी को आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर मेल पर मेरे ओटीपी आ गया है, मैं यहाँ पर मेल पे जो ओटीपी आया हुआ है उसको यहाँ पर डाल देता हूँ। यहाँ पर मेल के नीचे मैं अपना ओटीपी डाल दिया। ओटीपी डालने के बाद नीचे कैप्चर कोड है उसको मैंने फिल कर दिया है और यहाँ पर सबमिट के बटन पर क्लिक कर दिया। जैसे दोस्तों आप सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल कंप्लीटेड हो जाएगा। साथ ही आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर भी देखने को मिल जाएगी।
जैसे दोस्तों आप ओके के बटन पर क्लिक करेंगे, ssc पर जो भी लेटेस्ट वैकेंसी आई हुई है यहाँ पर आपके सामने शो हो जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं कांस्टेबल जीडी जो एसएसएफ है, राइफल जो असम राइफल है, इन सभी पोस्ट के लिए यहाँ पर पूरी डिटेल दी गई है। तो दोस्तों इस पोस्ट में आप अपना ऑनलाइन फॉर्म भरना चाहते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं अप्लाई का बटन दिख रहा होगा, यहाँ पर आपको सिंपली क्लिक करना है। अगर आप इस जो है पोस्ट के बारे में डिटेल चाहते हैं तो यहाँ पर नोटिफिकेशन भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। सो चलिए दोस्तों हमें अप्लाई करना होगा तो सिंपली हमें अप्लाई के बटन पर क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर अप्लाई के बटन पर क्लिक करेंगे हमारा जो है ऑनलाइन फॉर्म इस प्रकार से ओपन हो जाता है। इंस्ट्रक्शन पे देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारे डिटेल्स पहले से फिल हुए आते हैं। सो दोस्तों यहाँ पर आपको जो है पूछा जा रहा है कि आप जो है एक्स सर्विसमैन हैं, अगर आप एक्स सर्विसमैन होंगे तो यहाँ पर यस पर क्लिक करेंगे, अदरवाइज आपको जो है नो पर क्लिक करना होगा। इसके बाद नीचे आ रहे हैं तो यहाँ पर पूछा जा रहा है दोस्तों क्या आप जो है एज में रिलैक्सेशन चाहते हैं। तो दोस्तों अगर आप में एज में रिलैक्सेशन चाहते होंगे तो यस पर क्लिक करेंगे, अदरवाइज यहाँ पर आपको नो पर क्लिक कर देना होगा। दोस्तों नीचे आएंगे तो यहाँ पर एनसीसी सर्टिफिकेट पूछा जा रहा है। अगर आपके पास एनसीसी सर्टिफिकेट होगा तो यस पर क्लिक करेंगे, नहीं होगा तो आपको नो पर क्लिक कर देना होगा। उसके बाद दोस्तों नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप अपना एग्जाम सेंटर का प्रेफरेंस सेलेक्ट कर सकते हैं। सबसे पहले सेंटर वन पर क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं जिस सिटी में आप जो है पहला प्रेफरेंस देना चाहते हैं एग्जाम के लिए उस सिटी को आपको पहले सिलेक्ट कर लेना होगा। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आप अपने नियरेस्ट सिटी को सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद सेकेंड जो है सेकेंड एग्जाम सेंटर में उसके बाद में आने वाले सिटी को सिलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पर थर्ड में जो भी आप जो है सिटी सिलेक्ट करना चाहते हैं, जहाँ पर भी आप थर्ड प्रेफरेंस देना चाहते हैं उस एग्जाम सिटी को सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आप अपना डोमिसाइल स्टेट यानी आप कौन सी स्टेट में रहते हैं उस स्टेट को सिलेक्ट कर देना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप अपना स्टेट को यहाँ पर दोबारा कंफर्म कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आप अपना डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट कर लेंगे और इसको दोबारा कंफर्म कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आगे पूछा जा रहा है कि क्या आप स्टेट से जो है माइग्रेट यानी पलायन कर चुके होंगे, तो उस कंडीशन में आपको यस पर क्लिक करना है, अदरवाइज आपको नो पर क्लिक कर देना होगा। इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर माइग्रेट कैंडिडेट के लिए रिजर्वेशन के बारे में दिया गया है। अगर आपको रिजर्वेशन चाहिए तो यस पर क्लिक करेंगे, अगर दोस्तों यहाँ पर नो पर क्लिक करते हैं तो आपको जो है जनरल या ईडब्ल्यूएस में जो है कंसीडर किया जाएगा। इसके बाद दोस्तों नीचे आएंगे तो आप यहाँ पर पोस्ट का प्रेफरेंस देने के लिए कहा जा रहा है। सबसे पहले पोस्ट डिटेल पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं अलग अलग यहाँ पर जो है पोस्ट के लिए अलग यहाँ पर पोस्ट कोड दिया गया है। तो दोस्तों इस बारे में आपको अच्छे से जो है नोटिफिकेशन देख लेनी होगी कि किस पोस्ट में कितना जो है वैकेंसीज आई हुई है, उसी वैकेंसी के अनुसार और दोस्तों आप अपने जो है चॉइस के अनुसार यहाँ पर अपने पोस्ट को डाल सकते हैं। सबसे पहले अगर दोस्तों आप जो है एसएफ में जो है पहला प्रेफरेंस देना चाहते हो ए पर सिलेक्ट करेंगे। वहीं दोस्तों यहाँ पर जो है अगर आप जो है असम राइफल में आपको जो पहला प्रेफरेंस देना चाहते हैं तो असम राइफल का कोड एफ है। इस प्रकार से आप जिस जो है प्रेफरेंस को पहला देना चाहते हैं इस कोड को आपको अच्छे से देख लेना होगा।
सो दोस्तों जैसे कि यहाँ पर आप अपने जो है अनुसार यहाँ पर जो प्रेफरेंस दे सकते हैं, जो पहले जो जिस पोस्ट के लिए चाहिए उस पोस्ट को आपको यहाँ पर लिख देना है। जैसे ए पर आपको पहले नंबर पर चाहिए, दूसरे नंबर पर डी चाहिए, तीसरे नंबर पर सी चाहिए। ऐसे दोस्तों आप अपने हिसाब से अच्छे से देख के इसको आपको डालना पड़ेगा। दोस्तों इसको आपको जल्दबाजी नहीं करना है, आपको अच्छे से पोस्ट का पूरा डिटेल चेक कर लेना है। साथ ही आपको कौन से पोस्ट पर जो इंटरेस्ट है, कौन से पोस्ट आप करना चाहते हैं, उस उसके अकॉर्डिंग ही आपको यहाँ पर जो है अल्फ़ाबेटिकल कोड सिलेक्ट करना पड़ेगा। सो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने जो है सभी कोड यहाँ पर डाल दिए हैं। दोस्तों आपको सारे कोड अच्छे से देखकर फिल करने पड़ेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको दोबारा उस जो है नीचे उसी जो कोड डाले होंगे उसको यहाँ पर दोबारा कंफर्म कर लेना होगा। इस प्रकार से आपका जो है इस प्रकार से पोस्ट कोड डल जाते हैं। इसके बाद दोस्तों नीचे आएंगे तो यहाँ पर हायर एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगा जा रहा है। तो यहाँ पर जैसे क्लिक करेंगे यहाँ से आप अपना जो है हायर एजुकेशन क्वालिफिकेशन को सिलेक्ट कर लेना है। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे B A, B com, M A, M S C जो भी आपका हायर क्वालिफिकेशन होगा उसको आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना होगा। उसके बाद दोस्तों नीचे आपको डिटेल ऑफ क्वालिफाइंग लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर आपको जो है टेंथ स्टैंडर्ड सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आपको स्टेटस लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप टेंथ पास आउट हैं या अपेयरिंग है उसको यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना होगा। जैसे आप पास हैं तो यहाँ पर पास पर सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर पासिंग मार्क, आपका जो है बोर्ड, साथ ही यूनिवर्सिटी नेम और रोल नंबर ऑटोमेटिक यहाँ से पहले जो डिटेल डाले थे वहाँ से सिंक कर लिया गया है। इसके बाद दोस्तों नीचे यहाँ पर परसेंटेज लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर आप अपने टेंथ के परसेंटेज को डाल देंगे। अगर जो है आपका जो सर्टिफिकेट सीजीपीए है तो यहाँ आप अपने सीजीपीए को डाल सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आप अपना पर्सनल डिटेल्स डीओपीटी के वेबसाइट पर शो करना चाहते हैं तो यहाँ पर यस पर क्लिक कर देंगे, नहीं करना चाहते तो यहाँ पर नो पर क्लिक करना है, इससे आपको कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। इसके बाद जैसे नीचे आएंगे यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन ऑटोमेटिक आपको फिल हुआ आ जाएगा, इसको आपको फिर से दोबारा चेक कर लेना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपको अपना फोटोग्राफ्स और सिग्नेचर अपलोड करना पड़ेगा। जो आपकी फोटोग्राफ्स होनी चाहिए वह सत्ताईस जुलाई के बाद की होनी चाहिए और दोस्तों फोटोग्राफ्स की साइज होनी चाहिए वह बीस से जो है पचास के बी के बीच होनी चाहिए। वही सिग्नेचर की साइज वह दस से बीस के बी के बीच होनी चाहिए। अगर दोस्तों आपको जो फोटोग्राफ्स की साइज इससे अधिक होगी तो यहाँ पर अपलोड नहीं होगा। फोटोग्राफ्स अपलोड करने के लिए यहाँ पर चूज फाइल पर क्लिक करके आप जिस फाइल में अपना फोटोग्राफ्स रखे होंगे उस फाइल को सिलेक्ट कर लेंगे और वहाँ से आप अपना फोटो सिलेक्ट करेंगे तो इस प्रकार से फोटो वह यहाँ पर शो हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर बता दूं कि फोटोग्राफ्स में यहाँ पर डेट की बात नहीं की गई है। जैसे वेबसाइट पर जाते हैं तो यहाँ पर नोटिफिकेशन में कहीं भी डेट मेंशन नहीं है, यानी कि दोस्तों आप चाहें तो यहाँ पर जो है डेट भी डाल सकते हैं, नहीं चाहे तो यहाँ पर डेट आपको डालना कंपलसरी नहीं है। तो दोस्तों आप अपने फोटोग्राफ्स में डेट नहीं डालेंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। उसी प्रकार से यहाँ से आप चूज फाइल पर क्लिक करके यहाँ से सिग्नेचर को भी सिलेक्ट करके यहाँ से अपलोड कर सकते हैं। इस प्रकार से दोस्तों देख सकते हैं आपका फोटोग्राफ्स और सिग्नेचर दोनों अपलोड हो गया है। अगर फोटोग्राफ्स और सिग्नेचर यहाँ से अपलोड नहीं होता है, लार्ज फाइल का यहाँ पर एरर आता है, तो दोस्तों आपको अपना फोटोग्राफ्स और सिग्नेचर की साइज को रिड्यूस कर लेना होगा।
इसके बाद फ्रेंड्स आपकी फोटो जो है सत्ताईस जुलाई की बात की है उसको आपको कंफर्मेशन करने के लिए यस पर क्लिक करना होगा। इसके बाद नीचे देखेंगे तो आपको पूरा डिक्लेरेशन है, इसको आपको अच्छे से पढ़ लेना है। डिक्लेरेशन पढ़ने के बाद फ्रेंड्स आपको नीचे आके कैप्चर कोड फिल करना होगा और यहाँ पर आपको प्रीव्यू पर क्लिक करना है। जैसे आप प्रीव्यू पर क्लिक करेंगे सारा डिटेल आपके सामने इस प्रकार से शो हो जाएगा। सो दोस्तों आपको जो है बारी बारी सभी डिटेल्स को अच्छे से चेक कर लेना होगा। अगर यहाँ से कोई गलती होगी तो जैसे नीचे आएंगे यहाँ पर एडिट और मॉडिफाई का ऑप्शन है, यहाँ से आप अपने जो है गलतियों को सुधार सकते हैं। तो दोस्तों सारा डिटेल सही होने के बाद आपको सबमिट के बटन पर क्लिक करना है और ओके के बटन पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही फ्रेंड्स आप ओके के बटन पर क्लिक करेंगे हमारे सामने इस प्रकार से एप्लीकेशन फॉर्म प्रिंट करने का यहाँ पर जो है ऑप्शन आ जाता है। अगर आप एस सी, एस टी और दोस्तों पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट होंगे तो आप यहाँ से डायरेक्ट अपना एप्लीकेशन फॉर्म प्रिंट कर सकते हैं, क्योंकि आपको यहाँ पर फीस नहीं लगेगी। वही दोस्तों अगर आप जो है जनरल और ओबीसी कैंडिडेट होंगे तो यहाँ पर आपको जो है सौ रुपये का फीस पेड करना होगा। इसके लिए यहाँ पर आप यस पर क्लिक करके डायरेक्ट पेड कर सकते हैं। अगर आप जो है बाद में पेमेंट करना चाहें तो आपको नो पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप नो पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार से दोबारा जो है वही पोस्ट का डिटेल आ जाता है। साथ ही दोस्तों सबसे पहले आपको अपना स्टेटस चेक कर लेना होगा। जैसे एप्लीकेशन स्टेटस पर जाएंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं अगर आपका फीस पेड नहीं होगा तो इस प्रकार से इनकम्प्लीटेड लिखा हुआ आ रहा है। तो दोस्तों इनकम्प्लीटेड लिखा हुआ आ रहा है, इसका मतलब आपको यहाँ पर पेमेंट करना पड़ेगा। पेमेंट करने के लिए आपको सिंपली यहाँ पर जो है पेमेंट का ऑप्शन है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के लिए दोस्तों यहाँ पर दो ऑप्शन दिया जा रहा है, ऑनलाइन और ऑफलाइन। जिस मेथड से आप पेमेंट करना चाहते हैं आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना होगा। से ऑनलाइन मेथड पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर देख सकते हैं नेट बैंकिंग के थ्रू। साथ ही दोस्तों डेबिट कार्ड है, क्रेडिट कार्ड है, इन सभी के माध्यम से आपको ऑनलाइन पेमेंट करना होगा। दोस्तों अगर आप एटीएम कार्ड से पेमेंट करना चाहते हो तो आपको जो है डेबिट कार्ड है सिलेक्ट करना होगा। साथ यहाँ पर आप अपना पूरा कार्ड्स का डिटेल डालेंगे और पे के बटन पर क्लिक कर देंगे। आपके जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा उसको आपको वेरीफाई करा के पेमेंट कंप्लीट कर लेना होगा। दोस्तों पेमेंट कंप्लीट हो जाने के बाद आपको जो है इस प्रकार से जो है एक रिसिप्ट मिल जाती है। यहाँ पर देख सकते हैं पेमेंट जो है कंफर्मेशन जो है कंप्लीट हो गया है, इसको आपको प्रिंट कर लेना होगा। इस प्रकार से दोस्तों आपका जो है पेमेंट कंप्लीट हो जाता है तो इसका मतलब आपका जो ऑनलाइन फॉर्म है वह सक्सेसफुल सबमिट हो जाता है। इसके बाद दोस्तों आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म प्रिंट करने के लिए दोबारा उसी पेज में आना पड़ेगा। यहाँ पर देख सकते हैं अप्लाई के बगल में आपको प्रिंट का बटन दिख रहा है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे आपका जो है एप्लीकेशन फॉर्म है वह जो है प्रिंट होके इस प्रकार से ओपन हो जाता है। सो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो फॉर्म है वह सक्सेसफुल यहाँ पर सबमिट हो गया है। सो फ्रेंड इस प्रकार से आप SSC GDS constable के लिए ऑनलाइन फॉर्म फिल कर सकते हैं। I hope दोस्तों इस वीडियो में बताया गया पूरा इन्फॉर्मेशन आपको समझ में आ गया होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को जल्दी से जो है सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो आती रहती है।